हेलो गाईज, आज बहुत दिनों बाद मुझे एक्जाम देने की स्टूडेंट वाली फीलिंग आ रही है मैं अभी बैठी हूँ बस्टॉप पे और बस आने वाली आधी गंटे में मैंने सारी पढ़ाई कर ली थी, सारा रिवीजन भी कर लिया है और आज का ये जो एक्जाम है ना, वो Norwegian Society के बाड़े में Social Studies का एक्जाम है तो ये एक्जाम में English में दे सकते हैं और आज का result भी तुरंट मुझे पता चल जाएगा कि मैं pass हूँ क्यों fail तो मैं आपको बताती हूँ इन exam के बाद मैं थोड़ी nervous हूँ बर देखते हैं कि क्या होता है ये मैं exam pass हो गई पहले मुझे लगा desktop पर result आएगा बट वहाँ पर जो examiner थे ना, उन्होंने मुझे result पताया मेरा जो exam था ना, वो 38 questions थे और ये बहुत जल्गी खतम हो गया मुझे लगा कि 10 minutes में शायद मैं यहां से निकल जाओ लेकिन मैंने ना, revise किया जान भूज के दुबारा से और फिर उसमें मुझे total 15 minutes लगे तो इस तरह से मेरा जो ये exam था वो मैं pass कर चुकी हैं और मेरे अभी दो exam और बचे हैं नौर्वे में जो की नौर्वीजिन नाजविच के ओने वाल है तो आप मेरे इस जर्नी में ऐसे ही बने रहो और आगे मेरे ऐसे ही वीडियो देखते रहना